अगर हम घर पे ही बिना सेव के सेव वाली मिठाई बनाते हैं तो कैसा रहेगा, वो भी बिना किसी फूड कलर का यूज़ करते हुए। देखने में इतना खूबसूरत बिल्कुल असली वाला सेव दिखता है, है ना? तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर आज की इस apple ki mithai मिठास की तरह आपको अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, नोटिफिकेशन बेल को भी साथ में ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा मेरे नए नए वीडियो के अपडेट्स के लिए। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस मिठाई को बनाने के लिए इस मिठाई में यूज़ होने वाले फूड कलर का हम प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक बीट को थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इसे ग्राइंड कर लिया था और एक पैन मैंने पहले से बाउल चढ़ाया हुआ था, उसमें मैं स्टे, स्टेनर से स्टैंड कर लेती हूँ। और जैसे ही हम जूस इस तरीके से निकाल लेते हैं तो गैस के फ्लेम को पहले हम स्टार्टिंग में मीडियम रखेंगे, उसके बाद जैसे ही इसमें एक बॉयल आता है तो हम गैस के फ्लेम को लो करके इसे छोड़ देते हैं और इसे बीच में हम इस तरीके से स्टिर करते रहेंगे। दो से तीन मिनट उबलने के बाद लो फ्लेम पे इसके बाद हम इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लेते हैं और थोड़ा सा पानी इसमें मिक्स करते हुए हम कॉर्नफ्लोर ऐड कर लेते हैं और इसे इस तरीके से स्टिर कर लेते हैं। और फिर से एक से दो मिनट के लिए हम इस तरीके से स्टिर करेंगे और हम देखेंगे कि जो हमारा कलर है थोड़ा सा थिक हो गया है। इससे जो हमारा कलर का थिकनेस थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद आप देखेंगे इसका टेक्सचर काफ़ी अच्छा हो जाता है। सो, इस तरीके से टेक्सचर होने के बाद हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेते हैं और इसे साइड कर देते हैं और इसे नेचुरली ठंडा होने देते हैं। तब तक हम इधर अपनी मिठाई का प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो चलिए मिठाई की शुरुआत करने से पहले यहाँ पर मैंने एक कटोरी गुनगुना दूध ले लिया है और इस गुनगुने दूध में मैं थोड़ा सा केसर के लच्छे ऐड कर लेती हूँ। इससे क्या होता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और साथ में इसका कलर भी काफ़ी निखर के आता है। और इसे मिक्स करके हमें साइड कर लेना है और अब चलते हैं अपनी मिठाई बनाने के प्रोसेस में। तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई को मैंने गैस पे चढ़ा लिया है और यहाँ पर मैं ऐड कर लेती हूँ हंड्रेड ग्राम के करीब कंडेंस्ड मिल्क। और इसके बाद जो एक कटोरी दूध में मैंने केसर के लच्छे डाल के रखे थे, इसके बाद इस दूध को भी हम ऐड कर लेते हैं। स्टार्टिंग में हम अपनी गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम में रखेंगे और इसे कंटिन्यू स्टिर करते रहेंगे और अच्छे से हमें इन दोनों को मिक्स कर लेना है। इस मिठाई को बनाते वक्त सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि इसे हम लगातार चलाते रहेंगे और स्टार्टिंग में गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम में रखेंगे, मतलब लो से थोड़ा सा ज़्यादा अपने गैस के फ्लेम को रखना है। एंड इसके बाद लगातार चलाएंगे, नहीं तो इसके में लम्स बनने शुरू हो जाते हैं। सो इसे लगातार हम चलाते रहेंगे और जैसे ही इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी ठीक लगती है तो अब यहाँ पर हम ऐड करने वाले हैं एक कटोरी मिल्क पाउडर।
सो, मैंने यहाँ पर एक कटोरी मिल्क पाउडर ऐड कर लिया है और गैस के फ्लेम को हम यहाँ पे लो रखेंगे और इसे लगातार हम स्tir करते रहेंगे। क्योंकि यहाँ पर हम जब मिल्क पाउडर ऐड करते हैं तो इसके कंटिन्यू लम्स बनने शुरू हो जाते हैं। तो स्टार्टिंग से ही हम इसे कंटिन्यू स्tir करते रहेंगे, कंटिन्यू चलाते रहेंगे। एंड यहाँ पे ज़रूरत पड़े तो आप हैंड ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर किया है, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी लम्स नहीं अच्छे लगते, क्योंकि जब मिठाई बन के ये तैयार होते हैं तो बहुत ही क्रीमिश और स्मूथ टेक्सचर बन के तैयार होने चाहिए। सो, इसलिए मैंने यहाँ पे हैंड ब्लेंडर का यूज़ किया है। और अब तीन से चार मिनट लगातार चलाने के बाद जब इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके से दिखने लगता है, मतलब ये बिल्कुल स्मूथ और क्रीमिश दिखने लगता है, तब हम यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच के करीब यहाँ पर देसी घी ऐड कर लेते हैं और इसे हमें मिक्स कर लेना है। और अब हमें लो फ्लेम पे ही इसे लगातार चलाते रहना है। यहाँ पर आपको चार से पाँच मिनट मुश्किल से लगेंगे और इस तरीके से चलाते हुए जब आपको इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके से दिखने लगता है, तब हम यहीं पे गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर लेते हैं और इसको ठंडा होने के लिए, मतलब ठंडा नहीं होने देना है, गुनगुना ही इसके टेम्परेचर को रखना है और इसे हम साइड कर लेते हैं और गुनगुना होने का इसका वेट करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बिना चीनी के हमारी मिठाई कितनी टेस्टी बन जाती है और यहाँ पे चीनी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि यहाँ पर जो हमने कंडेंस्ड मिल्क ऐड किया है और साथ में मिल्क पाउडर, वे ऑलरेडी मीठे ही होते हैं। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से बिल्कुल भी चीनी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सो जैसे ये थोड़ा सा इस तरीके से गुनगुना हो जाता है तब हम इसे एप्पल शेप दे देते हैं। सो इसे बनाने से पहले हम अपने दोनों हथेलियों में घी को ग्रीस कर लेते हैं और इसके बाद इसे इस तरीके से गोल गोल शेप देते हुए बीच में गुलकंद फिल कर लेते हैं। अब गुलकंद क्या होता है इसे जानने के लिए और इसे कैसे बनाते हैं, तो मैंने इसकी रेसिपी अपने चैनल पे दी हुई है, तो आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं या फिर मैं यहाँ आई बटन पे लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। और इसके बाद इसे गोल गोल इस तरीके से शेप कर लेना है और इस तरीके से बाकी भी हम सारे मिठाइयों को इस तरीके से गुलकंद को फिल करके और बना लेते हैं। तो अब मैंने सेम प्रोसेस के साथ सारी मिठाइयों को बना लिया और अब मैंने यहाँ पर एक ब्रश ले लिया है। ब्रश के पीछे वाले पार्ट से हमें इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा होल इस तरीके से कर लेना है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने पेंट ब्रश लिया है, तो अगर आपके पास कोई भी नया पेंट ब्रश है, वो अच्छी तरीके से वॉश करके किसी भी पेंट ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी इस मिठाइयों में अगर पीछे का पार्ट चिपक रहा है तो घबराने की कोई बात नहीं है, इसमें आप थोड़ा सा घी ग्रीस करके इसे इस तरीके से शेप देते जाएं। तो मैंने सारी मिठाइयों में छोटे-छोटे से होल कर दिए हैं और अब इसे इसकी डेकोरेशन के लिए मैं यहाँ पर लौंग और पिस्ते को यूज़ करने वाली हूँ। पिस्ते को मैंने बीच से ग्रीन कट कर लिया है जिससे इसका लुक ग्रीन आता है। तो अब यहाँ पर मैं इस तरीके से लौंग को डेकोरेट कर लेती हूँ और लिप्स बनाने के लिए तो लिप्स की जगह पर मैं यहाँ पे पिस्ते को इस तरीके से सजा लेती हूँ। सो बिल्कुल देख के ये लगने लगता है एप्पल वाला लुक। सो यहाँ पे लौंग लग जाने के बाद यहाँ पर मैं पिस्ते को भी लगा लेती हूँ कुछ इस तरीके से। और अब अपनी मिठाई के डेकोरेशन के बाद इसके कलर देने की बारी आती है। मतलब अपने एप्पल में जब हमें कलर अपने फिलअप करने हैं तो अब चलिए इसको कलर हम दे देते हैं। तो सेम ब्रश के साथ मैंने इसे जो हमने कलर का प्रिपरेशन करके रखा था तो सेम कलर से हम उससे कलर कर देते हैं। और इस तरीके से हम कलर कर लेते हैं और इससे एक अच्छा सा रंग आएगा। आपको स्टार्टिंग में लगेगा कि कलर बैठ नहीं रहा है, सो घबराने की बात नहीं, कलर धीरे धीरे वो बैठना शुरू हो जाता है। सो बहुत अच्छा कलर निखर के आता है और सेम प्रोसेस के साथ मैं सारे अपने मिठाइयों में मैंने कलर इस तरीके से ही शेड दे दिए हैं। सो असली वाला एप्पल लगने लगता है। तो देखा दोस्तों, बिना किसी सेब के सेब वाली मिठाई हमारी बनके कितनी सुंदर सी तैयार हो गई। इसमें ना तो कोई चीनी यूज़ हो किया है मैंने और ना ही कोई फूड कलर का यूज़ किया है। इसमें सारी चीज़ नेचुरल है और ये बिल्कुल आपके हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। सो आप इसे झटपट बनाएं और अपने भाई के साथ शेयर करें। बहुत ज़्यादा आपका भाई खुश होगा और आप अपने भाई से इस राखी क्या लेंगे, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। सो आज की रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि इस मीठे से उसे अपने भाई के मुंह को मीठा कर सके। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।